FYJC CET के रिगार्डिंग एक अपडेट है आप सभी के लिए। बॉम्बे हाई कोर्ट में एक आईसीएसई की स्टूडेंट है, जिसने एक पिटीशन फाइल किया है, जिसमें वो ये कह रही है कि जो आईसीएसई और आईजीसीएसई या दूसरे बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं, बेसिकली महाराष्ट्र बोर्ड के अलावा, उनके लिए सीईटी एक इनजस्टिस की तरह साबित हो सकता है, क्योंकि बेसिकली सीईटी जो सीईटी के जो क्वेश्चंस है वो स्टेट बोर्ड पर बेस्ड होंगे, उसमें सीबीएसई, आईसीएसई या आईजीसीसी आईजीसीएसई के क्वेश्चंस इंक्लूड नहीं होंगे और ये सारे बोर्ड्स का जो सिलेबस होता है वो अलग होता है। तो बॉम्बे हाई कोर्ट में ये फ़ैसला जो है सीईटी रहेगा या नहीं रहेगा, उसका फ़ैसला जो है वो टेंथ ऑफ अगस्त को आने वाला है। टेंथ ऑफ अगस्त को आपको मालूम पड़ जाएगा जो भी वेरिएशंस होंगे। इसमें एक पॉसिबिलिटी ये लगाई जा रही है कि आपको टोटल 175 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, जिसमें से एक्स्ट्रा जो क्वेश्चंस होंगे वो दूसरे बोर्ड्स पर बोर्ड्स के सिलेबस पर बेस्ड होंगे और आपको टोटल हंड्रेड ही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। आपको 175 क्वेश्चंस दिए जाएंगे, जो कि उसमें से 75 क्वेश्चंस क्या होंगे, ऑप्शनल क्वेश्चंस होंगे। तो कि इसमें ये होगा कि सबको एक तरह से फेयर चांस मिलेगा एग्ज़ाम देने का और इसमें वो बच्चों को भी सहूलियत होगी जो दूसरे बोर्ड से होंगे। इसके अलावा सीईटी को रद्द करना यानी कि सीईटी को ख़त्म कर देना, ये एक अच्छा फ़ैसला नहीं हो सकता है, क्योंकि रिकॉर्ड के मुताबिक अप्रॉक्सीमेटली 10.75 लगभग 11 लाख बच्चों ने सीईटी के एग्ज़ाम के लिए रजिस्टर ऑलरेडी कर चुके हैं। अब ये इतने सारे बच्चे रजिस्टर ऑलरेडी कर चुके हैं तो फिर से इनका रजिस्ट्रेशन नहीं करना, और फिर कई सारे बच्चों ने तो प्रिपरेशन भी इसकी शुरू कर चुकी है। तो ये एक बड़ा ही कंफ्यूजिंग सिचुएशन है अभी। तो फ़िलहाल में इस पर अभी तक कोई फ़ैसला नहीं आया है। फ़ाइनल जो आपको इस पर वर्डिक्ट होगा वो आपको टेंथ ऑफ अगस्त को।